Hello everyone, आज किस वीडियो में हम पढ़ेंगे MCS-012 Computer Organization and Assembly Language Programming Block 1 Introduction to Digital Circuits Unit 1 The Basic Computer इसके अदर हमने क्या क्या पढ़ना है, The Basic Computer में क्या क्या चीज़े है, The One Newman Architecture, फिर उसके बाद है Instruction Execution एक example के साथ में instruction cycle and computer then and now, तो इससे पहले की वीडियो में मैंने बताया था The One Newman Architecture के बारे में, आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे instruction execution and example तो start करते हैं यह सब अपनी लास्ट वीडियो में पढ़ चुके हैं यहां से शुरू है जैसे कि अगर आपको पता है कि हमने यहां पर एक प्रोग्राम लिखा है इतना तो में भी शायद आप जानते होगे कि C में कोई C में कोई भी मालो किसी भी language में अगर आपने program लिखा है तो इसको आपको execute कराना है तो basically मैंने जो example लिया है वो मैंने C language के लिए लिया है तो a sample C program assuming two fixed value of number A A की value 5 and B की value 2 है उन दोनों को आपको add कराना है उसके लिए आपर simple sa program है आप इसको execute करा कर देख सकते है तो यह हमने C में देखा था कि यह कुछ hash include यानि कि हमारे क्या होते है कुछ functions file को use करने के लिए header file उसके बाद यहाँ पर main function हमारे यहां से start है तो हम इसको लिख रहे हैं तो यहाँ पर क्या लिखा है int यहाँ पर हमने variable declare किया a equals to 5 and b equals to 2 and c ठीक है तीन variable है जहाँ पर हमने क्या किया है fourth line में यहाँ पर variable का declaration किया है जो क्या करेगा तीन memory location के equivalent क्या लेगा space लेगा ठीक है जिनका name हमने abc define कर दिया अब यहाँ पर fifth line में क्या कह रहा है कि c equals to क्या हो जाए a plus b यानि कि जो भी a plus b के बाद में इन दोनों को add कर गया है तो वो c के अंदर store हो जाए उसके बाद में हम six में क्या कर रहे है print f जो भी हमारी value आएगी यानि कि c की value जो भी यहाँ पर आए उसको हम output कर आ रहे है यानि कि output में show कर आ रहे है c की value कितनी आएगी तो यहाँ पर जो output आएगा वो क्या आएगा तो यह इस तरह का इसका कुछ output आएगा output में क्या value आएगी the added value is 7 इस तरह से इसका output आएगा तो यह हमें समझ में आ गया कि इस तरह से हमने program बनाए अब इसको जब हम execute कराएंगे तो सबसे पहले हमारे पास क्या होना चाहिए अगर आप इसको computer में execute कराओगे तो सबसे पहले जो हमारा first step होगा वो क्या होगा कि हमें इसको compiler की help से मदब जो compiler होगा उसकी help से इसको compile करना पड़ेगा जो हमारा machine language code है उसके अंदर क्योंकि जो हमारी c language है वो तो high level language है तो उसके अंदर हमने इस program को लिख दिया अब यह तो computer को समझ में आएगी नहीं तो उसको हम क्या करेंगे machine language में convert करेंगे ठीक है compiler की help से तो जब हम इसको help मदब उसको compile कर लेंगे तो उसके बाद में कुछ process होता है जैसे कि सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि किस तरह के register होते हैं और वो क्या क्या चीज़े values को store करके रखते हैं तो अभी हमने यह प्रोग्राम देखा है इसको हम execute करेंगे तरीके से ठीक है तो उससे पहले कुछ जो knowledge है जो आपको पता होनी चाहिए कि किस तरह से यह execute होता है या फिर इसमें किस चीज की requirement होती है क्या operant होता है memory location क्या होती है कौन से registers होते है वो सब हमें पता होना चाहिए तो इसलिए मैंने हाँ पर space लिया है और हम इसमें पर सबसे पहले register देखेंगे कि register किस तरह से कितनी value को hold कर आएंगे ठीक है तो माल लो कि यहाँ पर आपके पास क्या है एक memory है 4096 multiply 16 ठीक है number of words यह आपके पास एक memory है इस memory के अंदर जो हमारा यह memory का size है वो कितना आएगा हमारे पास 16 bits ठीक है 16 bits आएगा अब इसके बाद में जब हम इसको मतलब इसके अंदर जो जो चीजे होंगे जैसे कि हमारे पास जो register होगा ठीक है address register तो address register के अंदर आपके पास क्या आएगा वो कितने bit का होगा वो 12 bit का होगा 12 bit का होगा 12 bit जब आप इसको expand करोगे तो यहाँ पर कितना आएगा आपके पास में इसको जब आप 2 की power में लिखोगे तो आएगा 2 की power 12 4096 ठीक है 2 की power 12 और इसको जब लिखोगे तो यह कितना आएगा 16 को आप लिखोगे तो 2 की power में कितना लिखोगे 2 की power 4 और जब इन दोनों को add करोगे ठीक है यानिकि 12 और 4 को add करोगे तो यह हमारे पास कितना आएगा 16 bit यहाँ पर जो memory यूज करें वो कितने bit की है 16 bit की memory है इस तरह से memory निकालते है अब यहाँ पर देखो address है वो address इसका लेता है यानिकि यह क्या होगा हमारे address में रहेगा तो यह address कहां से कहां तक लेगा 12 bit का क्या होगा address होगा 12 bit address में जाएगी तो 0 से लेकर यहाँ पर कितना जाएगा 11 तो 0 से 11 आप count करोगे तो यह address register में इतना चला जाएगा ठीक है address register को हम AR से show करते हैं तो यहाँ पर हमें समझ में आ गया ठीक है मतलब यहाँ पर सिर्फ address जाएगा AR register में 0 से लेकर 11 तक यानिकि 12 bit store करेगा उसके बाद में आपके पास है data register ठीक है यह कितना bit लेगा 16 bit लेगा क्योंकि इसको तो पूरा data store करना है तो यह कितना लेगा Zero से लेकर 15 जब आप add करोगे तो यह 16 bit हो जाएगा उसके बाद है हमारे पास accumulator तो accumulator क्या करता है accumulator क्या क्या करता है किसलिए use होता है accumulator register का use करते है हम जो भी हमारी मलब थोड़ी देर के लिए value को store कराने के लिए intermediate result को store कराने के लिए हम क्या करते है accumulator register का use करते है जिसको हम AC भी बोलते है accumulator register ठीक है यह क्या करेगा पूरा accumulator में हमारा data या था तो 0 से लेकर 15 तक का पूरा यानि कि 16 bit का data इसके अंदर होगा उसके बाद में जो हमारा accumulator होता है यह क्या करता है कभी-कभी used as input for accumulator ठीक है ALU का अगर कोई input लेना है तो उसकी जगे पे हम accumulator register का use कर लेते है कभी बार और कभी ऐसा होता है कि ALU का जो result होता है ठीक है, ALU का अगर कोई result आता है तो उसको store कराने के लिए भी temporary storage के लिए हम AC का use कर लेते है ठीक है उसके बाद है हमारे पास में जैसे अगर हमारा IR है, ठीक है, instruction register तो instruction register में क्या होगा एक आएगा हमारे पास यहाँ पर हमारा होगा instruction मतलब जो भी एक पास होगा ठीक है, एक में हमारा क्या है का ओप code ऐसे समझ लो अभी क्योंकि इसके बारे में और भी हम explanation बाद में देखेंगे IR का, तो यहाँ पर देखो क्या है, ओप code होगा एक ठीक है, एक हमारा होगा operate, ठीक है, तो इसके अंदर क्या है instruction register है, तो instruction के अंदर सारी चीछ जाएगी, यानिकि 0 से लेकर 15 तक, मतलब कि 16 bit की information इसके अंदर जाएगी ठीक है, तो जो हमारा यह ओप code होता है, ओप code क्या होता है कि कौन सा, जो भी आपको operation perform करना है, ठीक है operation क्या होता है, कि जो भी, जिस पे भी data, मतलब जो भी data होगा आपके पास में, लाइक कि अगर a plus b करना है, तो यहाँ पर क्या है यह b और यह क्या है, हमारे पास operate है, ठीक है, तो यह हमें समझ में आ गया यह हमारा instruction register है ir, ठीक है, उसके बाद यह क्या करता है, इसलिए use क्या जाता है, ताकि यह क्या कर सके instruction को fetch करके store कर सके instruction को fetch करके store कर सके, ठीक है, उसके बाद हमारा होता है temporary register वो भी कितना होता है, tr 0 से लेकर 15 तक, ठीक है temporary register, यह भी क्या करता है जिसको हम buffer register भी बोलते है ठीक है, यह temporary register होता है, उसके बाद है हमारे पास में input register और output register, ठीक है, तो अभी हमें इतना जो है, इनकी ज़रुरात पड़ेगी जब हम किसी भी particular instruction को execute कराएंगे उसके लिए, तो मैंने यहाँ पर यह बता दिया, तो यहाँ पर जो हमने memory लिया है, वो 16 bit के लिया है, तो उस इसी को हम यहाँ पर explain करेंगे, ठीक है, उसी को use करके जो भी हमारा instruction है, उसको execute करेंगे, तो यहाँ और बी चीज़े है, जैसे कि अभी हमने load के बारे में पढ़ना है, कुछ operation code है, ठीक है, और उनकी definition यहाँ पर लिखी हुई है, कि इसका use किस लिए किया जाता है, तो यहा store the current value of accumulator, current value क्या है accumulator की, उसको store कराओ किसके अंदर, memory के अंदर, add किसलिए किया जाता है, add the value from memory to the accumulator, तो अभी जो आपने program लिखाता, ठीक है, हमने जो program लिखाता, तो उसके अंदर जो line 5 थी, उसमें लिखाता, c equals to a plus b, तो यहाँ पर जो हमारा load हुआ, वो क्या क्या हु accumulation A, accumulator register में चरी जाएगी, फिर उसके बाद में b, मतलब add किया, हमने add b, तो add the content of b to content of accumulator and store result in accumulator, कि यहाँ पर क्या करेंगे, सीधा हम accumulator के अंदर, जो value हो, उसको add कर देंगे b के साथ में, ठीक है content, जो भी b का content है, उसको हम add कर देंगे, जो accumulator में पहले से store है उसके साथ मे result को store करा देंगे b के पास में, ठीक है accumulator में, उसके बाद में हम क्या करेंगे store, तो यहाँ पर जो हमारा accumulator में value है, उसको store करा देंगे, store the content into location c, जो भी c की location है, उसके अंदर हम इसको store करा के रख देंगे, ठीक है, I hope कि इतना clear हुआ होगा, इसके आगे है, जो भी हमने दे तो इस तरह से लिखेंगे, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, sorry, यहाँ पर 1 आएगा, ठीक है, तो यहाँ पर इस तरह से यह information होगी, तो यह कितना हो जाएगा, 1, 2, 4, 8, ठीक है, 8 और 2, 10 हो गए, 14, 15, ठीक है, तो यहाँ पर कितना हो गया, इसको हम 4 times 1 से represent करेंगे, ठीक है, तो यह पूरा 16-bit का information यहाँ पर आएगी, ठीक है, यह सब binary में होता है, ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ है, पर यह binary में लिखा होता है, अब इसके बाद में यहाँ पर देखो, हमारा जो भी हमने देखा, तो यह register किस तरह से काम कर रहे हैं, अब उनको देखते है, तो यहाँ पर क्या है ALU है, यहाँ पर AC है, और यहाँ पर CU है, ठीक है, यह तीन चीज़े होती है, हमारी किस के अंदर, CPU के अंदर, ठीक है, ALU, accumulator register, control signals, ठीक है, यह पास करेगा CU, control unit, ठीक है, उसके बाद में यह हमारे कुछ registers भी उसके अंदर available होते हैं, किसमें CPU के अंदर, तो यहाँ पर यहाँ पर देखो, जो हमारा यह address है, यह कहाँ पर जा रहा है, यह जा रहा है, MAR के पास में, MAR के पास में, यानि कि memory address register, मतलब जो भी memory के अंदर, जो address है, जिसके ओपर आपको कोई भी operation perform करना है, कुछ भी करना है, तो उसका जो date, मतलब जो address है, वो यहाँ पर आएगा, ठ data को hold करता है, यानि कि 10 के पास में, क्या data है, 10 यानि कि जो हमारी memory, MAR है, memory address register, उसके पास में, जो data है 65, वो यहाँ पर store होगा, ओके, फिर यह क्या करेगा, यह किसके साथ connect होगा, ALU के साथ में, ALU क्या करेगा, फिर यहाँ से जो control, मतलब जो हमारे AC होंगे, control, accumulator register के पास से जो information store होगी, ठीक है, जो ALU में, इंफो मतलब, जो भी आपस में इनका connection होगा, जैसे अभी हमने देखा था, कि पहले A, प्लस B, और यहाँ पर C, तो यहाँ पर क्या हो रहा था, कि A की value जाएगी, load होगी, ठीक है, 5, फिर B की value जाएगी, फिर वो load होगी, ठीक है, 2, और उ कुछ register की इस तरह से यह काम करते हैं, ठीक है, यह समझ में आया, and then अभी देखेंगे किस तरह से हम उस पूरे operation को perform करेंगे, तो यहाँ देखो, instruction का execution, तो सबसे पहले हम data को fetch करके लेकर आएंगे, ठीक है, fetch, first instruction to CPU, पहले हम क्या करेंगे, first instruction को CPU में लेकर आएंगे, तो यह 16 bits की memory है, अब यहाँ पर क्या है, यह 0 है, फिर 1, 2, 3, 4, और यह 15 तक जाएगा, ठीक है, यह 4 times 0, and यहाँ पर 1111, इस तरह से यह कुछ होगा, तो binary में ही इसको हम represent करते हैं, ठीक है, अभी यहाँ पर क्या है, हमारा जो data है, वो इसके अंदर होगा, ठीक है, यहाँ पर जो भी next instruction होगी, उसका data store करके रखता है, तो अभी यहाँ पर देखो sequence में, जो next instruction है, वो क्या है, 1 लिखा हुआ है, तो 1 पर जिर data, मतलब उसका address store करके रखेगा, ठीक है, इसका address, तो इसका address क्या है, 1, जो हमारा program counter है, उसके अंदर क्या address आएगा, 1, ठीक है, सबसे पहले पहले, इसने address को hold करके रखा, उसके बाद में, accumulator के पास अभी कुछ भी नहीं है, IR की पास अभी कुछ नहीं है, memory address register के पास है, memory address register क्या करता है, hold करके रखता है, जिसके उपर हमें कुछ perform करना है, तो यहाँ पर क्या है, 1, यहाँ से हमें A को load करना है, ठीक है, तो रखा हुआ है, ठीक है, अब step 2 पे चलते है, अब step 2 में क्या होगा, कि binary instruction जो भी है हमारे पास, यानि कि यहाँ पर 16 bit कर यह सब हमें पता है, उसके बाद में यहाँ पर जो हमारा load A, यह program counter क्या करेगा, second पर move कर जाएगा, यानि कि next instruction पर चला जाएगा, क्यों next instruction जो भी sequence में ह कि वहाँ पर चला जाएगा, ठीक है, उसके बाद यह क्या करेगा, add B, ठीक है, add B पर यह अभी PC जो है, वो add इस पर है, accumulator में अभी कुछ भी नहीं है, क्योंकि हमने कुछ किया ही नहीं है, यह load A, यानि कि जो हमारा instruction register है, उसके अंदर हमने क्या कर दिया, A को load करा दिया, और जो हमारा memory register है, उसके अंदर भी क्या है, मलब 1 का address है, ठीक है, उसके बाद में MBR, buffer register, ठीक है, उसके अंदर क्या करते है, data को store करा दिया, तो इसके अंदर data क्या है, load A data है, तो हमने क्या कर दिया, इसको load करा दिया, ठीक है, यहां तक clear हुआ, कोई दिक्कत, no, उसके ब बाद में, यह हमारा A लोड हो गया, A लोड होने के बाद, हम क्या करेंगे, यहां पर देगो, यह तो last execution, ऐसे ही ना सारे steps के लिए होगा, जैसे अभी हमने load कराए A को, अभी यह B को load कराएंगे, ठीक है, जैसी हमारा B को load कराएंगे, तो B में क्या है, एड करना है, तो यह है, जो accumulator में information होगी, एक्विलेटर में क्या information आजेगी, इस step के बाद में, accumulator में information होगी, वो क्या होगी, एड करदी आ, अब उसके बाद में, जो भी information होगी, उसको B के साथ में add कर देंगे, यहां पर जो data है, वो क्या है, हमारे पास 5 है, इस जग्ये क्या होगा, 5 होगा, उसके बाद में इन दोनों को add कर देंगे, ठीक है, इस step के बाद में, मतलब B को load करके लेकर आए, उसके बाद में उसको add कर दिया, तो सीधा यहाँ पर accumulator में कितना आ जाएगा, 7 आ जाएगा, उसके बाद में जब हम इसको execute करेंगे, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारे प उसके बाद में, M.A.R. में कुछ भी नहीं है अभी, और memory buffer register में क्या है, 7, क्योंकि यहाँ तक हम उसको add करा चुके है, यहाँ पर जैसी 7 आया, तो यहाँ देखो क्या हुआ, 13 पर क्या हुआ, यह लोड होकर यहाँ पर पहले आ चुका था, 13, 5 की information, फिर B को भी हमने लोड करा दिया था, यह भी आ गया था, उसके बाद में, C पर क्या है, इन दोनों को add करने के बाद जो accumulator में value थी, वो यहाँ पर आ चुकी है, 7, ठीक है, अब यह memory buffer register, memory buffer register यह information किसको देदेगा, AC को देदेगा, accumulator register को देदेगा, 7, उसके बाद में 7 क्या करेगा, मद़र control unit के द लगा हो, ठीक है, आपको समझ में आया हो, तो वीडियो को like करें, share करें, comment करें, अगर आपको कोई भी suggestion है, या फिर आपकी कोई भी query है, चैनल को subscribe करें, ताकि और भी informative videos आपको मिल सके, thank you for watching.